Hello friends, welcome to Vipra's kitchen lab. आज हम बनाएंगे तुअर फली के दाने की kachori. इसे गुजरात में लिलवा कचौरी कहते हैं। यहाँ पे मैंने लिए हैं 150 ग्राम तुअर फली के दाने। इसमें करीबन 14 से 15 kachori बनेगी। 100 ग्राम मैदा, मैदे के बदले आप गेहूं का आटा भी ले सकते हो या फिर आधा मैदा और आधा गेहूं का आटा भी ले सकते हो। 1/4 cup Desiccated coconut, बारीक कटा हुआ हरा लहसुन, हरा धनिया बारीक कटा हुआ, हरी मिर्च और अदरक टेस्ट के अनुसार, हींग, तिल, नमक, अजवाइन का पाउडर, ये ऑप्शनल है, हल्दी, sugar, नींबू का रस, किशमिश, आप काजू के टुकड़े भी इसके साथ ले सकते हो, garam masala या फिर धनिया जीरा पाउडर। सबसे पहले हम हरी मिर्च और अदरक को मिर्ची कटर में पीसेंगे। अगर आपके पास हरा लहसुन ना हो तो यहाँ पे 4-5 कली लहसुन की आप ऐड कर दीजिए। इसमें अदरक और लहसुन कम यूज़ किया जाता है। ये kachori हरे लहसुन के साथ ही बहुत बढ़िया लगती है। इसी मिर्ची कटर में हम पीसेंगे तुअर फली के दाने। इसे आप मिक्सर में भी क्रश कर सकते हो, लेकिन मिर्ची कटर में दाने एक जैसे क्रश होते हैं। इसे मिक्सर में करते वक्त व्हिप पे ऑन ऑफ करके आपको पीसना है। कढ़ाई को हमने हल्का सा गर्म किया है, उसमें ऐड किया है oil. Oil आप कम ज़्यादा ले सकते हो। इसमें ऐड करेंगे हींग, तिल। तिल हल्के से फूले तब हम ऐड करेंगे इसमें मिर्ची और अदरक का दरदरा पिसा हुआ पेस्ट। इसमें अब हम ऐड करेंगे बारीक कटा हुआ हरा लहसुन। इसे हम आधे मिनट के लिए पकाएंगे। अगर आपको oil कम यूज़ करना है तो इस स्टेज पे 1-2 चम्मच पानी ऐड कर दीजिए, ताकि जो हम स्टफिंग बना रहे हैं वो जले नहीं। हल्दी, नमक, garam masala या फिर धनिया जीरा पाउडर भी आप यूज़ कर सकते हो। जो दाने हमने मिर्ची कटर में पीसे थे वो अब हम ऐड करेंगे और इसे अच्छे से मिक्स करेंगे। इसे 1 मिनट के लिए हम ढककर पकाएंगे। इसे बनाते वक्त बर्तन थोड़ा सा मोटा वाला लीजिए ताकि ये नीचे से जले नहीं। अब इसमें हम ऐड करेंगे Desiccated coconut.
शक्कर। अब इसमें हम ऐड करेंगे बारीक चॉप किया हुआ धनिया और इन सबको अच्छे से मिक्स करके आधे मिनट के लिए पकाएंगे। किशमिश, इसके साथ आप काजू के बारीक टुकड़े भी ऐड कर सकते हो, नींबू का रस और इसमें ऐड करेंगे दालचीनी का पाउडर। दालचीनी के पाउडर से बहुत बढ़िया टेस्ट और फ्लेवर आता है। इन सबको अच्छे से मिक्स करके इसे हमें ठंडा करना है। यहाँ पे हमें चेक करना है स्टफिंग का बॉल बन रहा है कि नहीं। अगर आपका स्टफिंग भुरभुरा यानी ड्राई बना है तो उसमें oil या फिर आप पानी ऐड कर दीजिए। यहाँ पे स्टफिंग परफेक्ट बना है। kachori का आउटर लेयर बनाने के लिए मैदा, उसमें ऐड किया है नमक, अजवाइन का पाउडर, ये ऑप्शनल है, आधा चम्मच नींबू का रस और थोड़ा सा oil. इन सबको हमें अच्छे से मिक्स करना है। आटा गूंदने के लिए आप नॉर्मल पानी भी यूज़ कर सकते हो या फिर लुकवार्म वाटर भी यूज़ कर सकते हो। यहाँ पे मैंने मटके का पानी यूज़ किया है। डो बहुत सॉफ्ट नहीं बनाना है, जैसे हम पूरी का डो लगाते हैं वैसे ही इसका डो बनाना है। इसे हम 15-20 मिनट के लिए रेस्ट करने के लिए रखेंगे। 15 मिनट के बाद हाथ को हल्का सा oil लगा के इसे हम आधे मिनट के लिए गूंद लेंगे और इसमें से पूरियाँ बनाने के लिए एक साइज़ के पेड़े बनाएंगे। सारे पेड़े तैयार हैं। जो हमने स्टफिंग के लिए मसाला बनाया था, हाथ में लेकर इस तरह से उसके बॉल बनाने हैं। बॉल हमें टाइटली बनाना है। अगर ये ड्राई है और ये अच्छे से नहीं बन रहा है तो इसमें थोड़ा सा oil या फिर पानी ऐड कर दीजिए। जो हमने पेड़े बनाए थे उसमें से हम पूरियाँ बेलेंगे। पूरी जैसे हम नॉर्मल पूरी बनाते हैं वैसे ही हमें बनानी है, ना बहुत पतली और ना बहुत मोटी। पूरी बेलने के बाद जो स्टफिंग के लिए हमने बॉल बनाया है उसे बीच में रख के इस तरह से साइड से किनारियाँ हमें बीच में ला के इसे पैक करना है। इसे पैक करने के बाद अगर एक्स्ट्रा आटा निकलता है तो उसे हमें निकाल लेना है। इसे हमें अच्छे से पैक करना है ताकि ये oil में फ्राई करते वक्त खुले नहीं। इस तरह से हम सारी कचौरियाँ बना लेंगे।
पूरी बेलते वक्त हमें आटा नहीं लगाना है। जो हमने उसमें oil ऐड किया था उस वजह से पूरी आसानी से बेल सकेंगे। अगर आपको एक साथ सारी कचौरियाँ बना लेनी है तो इसे एक बर्तन में रख के ढक दीजिए। यहाँ पे मैं चार पांच kachori बना के इसे फ्राई कर रही हूँ। Kachori का शेप बॉल जैसा गोल भी बना सकते हो या फिर इसे थोड़ा चपटा भी बना सकते हो। आपको पूरी ना बनानी हो तो एक पेड़ा हाथ में लेके उसकी कटोरी बना के उसमें स्टफिंग का बॉल रख के भी आप उसे पैक कर सकते हो। हमने यहाँ पे मैदा यूज़ किया है, इसलिए kachori फ्राई होने के बाद वाइट दिखेगी। अगर आप गेहूं का आटा यूज़ करते हो तो kachori ब्राउन कलर की दिखेगी। बॉल रखने के बाद हमें अच्छे से उसको पैक करना है, अदरवाइज़ फ्राई करते वक्त ये खुल भी सकता है। तो यहाँ पे बहुत सावधानी से इसे हमें पैक करना है। साइड में हमने oil को गर्म करने रखा है। Oil को हमने एक बार गर्म कर लिया है। इसमें कचौरियाँ हमें धीमी आंच पे फ्राई करनी है। क्योंकि इसे धीमी आंच पे फ्राई किया जाता है इसलिए इसे फ्राई होने में थोड़ा सा वक्त लगेगा। इसमें से बबल्स निकलना बंद हो तब तक इसे फ्राई करना है। इसी तरह से हम सारी कचौरियाँ फ्राई कर लेंगे। कचौरियों को गर्मा-गर्म ही खाया जाता है। इसे आप टोमेटो केचप या फिर धनिया की चटनी के साथ भी खा सकते हो। काफ़ी लोग लहसुन और प्याज नहीं खाते हैं तो वो इसमें लहसुन अवॉइड कर भी सकते हैं। हमने सिर्फ यहाँ पे तुअर फली के दाने लिए थे, इसमें आप मटर के दाने भी ऐड कर सकते हो। अगर तेल ठंडा हुआ है तो एक बार इसे मीडियम आंच पे गरम कर लीजिए और कचौरियाँ धीमी आंच पे फ्राई कर लीजिए। जब तुअर फली का सीज़न होता है तब इसे आप फ्रोज़न भी कर सकते हो और जब चाहिए तब ये गर्मा गर्म कचौरियाँ बना के भी खा सकते हो। तैयार है lilva kachori. Thank you.